अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, STAR GOATS FARM में आपका स्वागत है। आज थोड़ा सी हट के बकरों से कुछ प्यारी सी चीज़ जिसे देख के सभी का दिल खुश हो जाता है और सभी को एक अजीब सा अट्रैक्शन है। अक्सर हम सभी ऐसे होंगे जो बचपन में चूज़े, जो मुर्गी के चूज़े आते हैं वो पाले होंगे। तो ये सब चीज़ें देख के बड़ी खुशी होती है, दिल को एक इत्मीनान सा होता है, बहुत मज़ा आता है। आज हमारे इधर मुर्गी के बच्चे निकले, चूज़े, लेकिन ये सब यूनिक क्वालिटी में है। जैसे नॉर्मल हम जो लेते हैं वो येलो कलर के या देसी बच्चे आते हैं, वो रेगुलर सभी लोगों ने देखे होंगे, पाले भी होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी लोगों ने शौक़ किया। घर की औरतें, मैंने बहुत से टाइम पे देखा घर की औरतें भी बड़ा शौक़ करती है छोटे से मुर्गी के बच्चे घर पे ले आना, और बच्चों का भी एक शौक़ होता है। लेकिन ये एक डिफरेंट चीज़ है, आपको देखने से ही समझ में आएगा। हमारे पास हमारा एक सेक्शन है जो यूनिक, एंटिक और अलग-अलग किस्म की मुर्गियाँ आती है। Fancy Hens है, एग्जॉटिक हैंस इसे अलग-अलग नाम कहा जाता है, और उसमें कई ब्रीड आती है और कई खूबसूरत ब्रीड जो यकीन से परे है। आप अगर हमारे पास आए, हमारे फार्म पे आए, तो हमारा एक सेक्शन है, उसमें जाने के बाद आदमी का दिल खुश हो जाता है, उसे बहुत अच्छा महसूस होता है। तो ये उन्हीं मुर्गियों के बच्चे हैं। एक्चुअली हम लोग जो हमारे पास गाउटी मुर्गी होती है उसके नीचे इन सभी को बैठाते हैं, इनके अंडे को बैठाते हैं। आप बच्चा देखेंगे ये आपको खुद फ़र्क मालूम पड़ेगा बच्चे का। एक दिन का बच्चा है, पेंगुइन के बच्चे जैसा ये लग रहा है। पूरा फर उनके देखें, उनके पैरों के ऊपर बाल देखें। ये इतनी खूबसूरत ब्रीड है। हाथ में लेके मैं एक्चुअली जब हुए उनको लेके काफ़ी टाइम था, बहुत देर तक था इनके साथ ही, बहुत अच्छा लगता है। आप देखेंगे तो पैरों पे, पैरों पे बाल आप देखें, पूरे उनके जो पैर होते हैं बालों से ढके होते हैं। ये सब अलग-अलग ब्रीड के बच्चे हैं। अ, फ्रेल है और, और भी कई किस्म के, मैंने उसमें से तौसीफ़ से बात की थी। तो ये फ्रील का बच्चा है, बहुत खूबसूरत और यूनिक होते हैं ये। इसमें के बड़े एक्चुअली मैं बता नहीं पाया क्योंकि हम लोग बच्चों के पास ही थे। तो माशाल्लाह बहुत बच्चे हैं, सब अलग-अलग है। ये एक और बच्चा देखें आप, माशाल्लाह कलर कॉम्बिनेशन देखें, पैरों के ऊपर बाल, आंखों पर एकदम डिफरेंट है। कोई बर्ड्स के बच्चे ही लगेंगे आपको, मुर्गी के बच्चे नहीं लगेंगे देखने से। तो माशाल्लाह ये एक अलग शौक़ होता है।
ये शौक़ का भी एक मज़ा है। बकरे तो हम पालते ही हैं, सब सुन्नत है, और अपने घरों में दीवारों पे ए, काम के जो जगह होती है, दीवारें होते हैं, हम उन पे रखते हैं। लेकिन मुर्गियों का भी एक अलग शौक़ है। मैंने ये सेक्टर देखा है, ये एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, असील मुर्गियों को भी लेके और Fancy Hens को भी लेके काफ़ी लोग इनका अच्छा शौक़ करते हैं। और इज़ी है अलग अलग किस्म की मुर्गियाँ रखना। ये थोड़ी सी कॉस्टली होते हैं। नॉर्मल जो देसी मुर्गियाँ हमारी आती है वो चार सौ पाँच सौ रुपये में एक मुर्गी आ जाती है। लेकिन इनके छोटे से बच्चे, ये एक पंद्रह दिन या बीस दिन के जब बच्चे होते हैं या महीने भर के, तो जो हम इन्हें सेल के लिए निकालते हैं बच्चे, तो जब ये पाँच सौ छः सौ रुपये में एक बच्चा, हज़ार रुपये में एक बच्चा बिकता है। वो क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है, ब्रीड के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये सारे बच्चे हम भी सेल करते हैं, लेकिन थोड़ा दिन के बाद जैसे फीडिंग अच्छे से स्टार्ट हो जाए और सब चीज़ें उनकी रूटीन में आ जाए, तो ऐसे कई बच्चे, ये बैच हमारे इधर रेगुलर निकलता रहता है। इससे पहले के भी एक बैच है, उससे पहले का भी एक सेल के लिए बैच है, उसमें असील के भी बच्चे हैं माशाल्लाह। हम लोग ये बहुत अच्छा चीज़ है, ट्रेडिंग के तरीका है ये एक हमारा कि बच्चे पैदा होते हैं और काफ़ी लोग एक्चुअली होता ये है कि लोग बड़ी मुर्गियाँ अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, जो हमारा माहौल है, माशरा है। और कई लोग ऐसे हैं अल्हम्दुलिल्लाह जो लेते हैं, अल्लाह ने जिन्हें नवाजा है, वो आठ हज़ार, पाँच हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार रुपये की भी मुर्गियाँ लेते हैं। लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो हमारे दोस्त हैं, अहबाब है, जो उनका बजट नहीं हो पाता, वो थोड़ा लिमिटेड, तो वो बच्चे आके हमारे पास से लेके जाते हैं। तो ये सारे बच्चे सेल के लिए ही होते हैं, लेकिन हम लोग फ़ौरन सेल के लिए नहीं निकालते। होने के बाद आज ये एक दिन के बच्चे हैं, ये थोड़े दिन के बाद जैसे ये महीना भर के होंगे उसके बाद हम इनके सेल के लिए निकाल देते हैं। तो अगर कोई कोई इंटरेस्ट हो तो आप लोग हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, तौसीफ़ का नंबर मैं दे दूँगा। लेकिन फ़िल वक्त तो आपको पंद्रह बीस दिन, क्योंकि हमारा जो नया बैच है उसको अभी पंद्रह दिन और जाएगा आ, होते हुए। क्वालिटी आप देखें माशाल्लाह सभी बिल्कुल अलग है, डिफरेंट है, और आप सभी लोगों के शौक़ <laughs> के बच्चे हैं माशाल्लाह। इसमें कि हमारे पास कुछ बड़े बच्चे भी हैं, मैं इंशाल्लाह आगे आपको बताने की कोशिश करूँगा। ये बच्चा मुझे बहुत पसंद था, ये और एक जो ग्रे कलर में था, पेंगुइन के जैसे कलर के, वो बच्चा मैं मुझे बहुत अच्छा लग रहा था माशाल्लाह। वो देखने की एक खुशी अलग होती है। ये लास्ट वाला, ये इसमें मेरे ख्याल से एक बीस पच्चीस दिन का बच्चा है ये वाला आगे की तरफ, और पीछे वाला भी दस पंद्रह दिन का होगा I think.
ये आप देख लें, इसमें ये मेल है और ये एक फ़ीमेल है। ये सेट बना के बहुत से लोग मेल फीमेल का जोड़ा लेते हैं, तो ये फोर सेल है। इसके लिए तौसीफ़ को आप कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन I think video आते ही बच्चे <laughs> बिक जाते हैं, काफ़ी लोग कॉल करते हैं। तो आप लोग मैसेज कीजिए व्हाट्सएप पे तौसीफ़ के नंबर पे, तो उससे आपको इन्फॉर्म हो जाएगा अवेलेबल है कि नहीं है। इसमें और भी बच्चे हैं, काफ़ी है। एक्चुअली हम लोग थोड़ा सी तीन चार बच्चे ही दिखाए एक वीडियो में। तो ये मेरे ख्याल से आप देख सकते हैं पीछे पिंजरे में माँ के साथ और भी बच्चे हैं। तो हम लोग पहले अभी सिर्फ एक छोटा सा इंट्रोडक्शन जैसा ही वीडियो था, और इंशाल्लाह आगे हम लोग इससे ताल्लुक़ से भी, हमारे ब्रीडिंग सेटअप के ताल्लुक़ से भी आपको एक अच्छी वीडियो में बताऊंगा। और हमारा जो Fancy Hens का है उसके लिए भी एक वीडियो ज़रूरी है, काफ़ी लोग बोल रहे हैं। तो बच्चे आप देखें पैरों के बाल किस तरह से बढ़ते हैं। ये मेल है और छोटी वाली फ़ीमेल है, लेकिन दोनों में दस से पंद्रह दिन का I think gap होगा, दस दिन का गैप होगा दोनों के साइज़ में। ये बच्चा भी आप देखें माशाल्लाह, नॉर्मल मुर्गी के बच्चों के बनिस्बत ये बिल्कुल अलग होते हैं। तो हमारे इधर इनका ब्रीडिंग सेटअप है, और अगर किसी को इंटरेस्ट हो लेने में तो तौसीफ़ को व्हाट्सअप करे या वॉइस नोट भेजे व्हाट्सअप पे, तो हम लोग उसका आपको जवाब देंगे। मुर्गियों की वीडियो आपको कैसी लगी, आपको पसंद आई नहीं आई, हमें फीडबैक दें। इंशाअल्लाह हम लोग कोशिश करेंगे आगे रेगुलर जैसे बकरों की वीडियो बनाते हैं वैसे मुर्गियों की भी रेगुलर हमारे चैनल पे वीडियो बनाएंगे। तो आप लोग के फीडबैक बहुत ज़रूरी है। बहरहाल वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।